नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और देखिए आपका जो crpf का जो आपका admit card आ चुका है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही वीडियो में बता दिया और आपसे कहा था टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, जिससे कि आपको वहाँ पे सभी अपडेट्स मैं दे देता हूँ। तो आपको वहाँ पर क्या ले जाना है, क्या नहीं ले जाना, इंस्ट्रक्शंस में क्या दिया हुआ है वो मैं आपको इस वीडियो के अंतर्गत बताऊंगा। और इससे पहले देखिए मैंने ये फॉर्म आपको बताया था कि आपको ये जो फॉर्म दिया है इसे आपको भरना नहीं है, आपको इसे भरना नहीं है, इसकी प्रिंट आउट लेके जाना है आपको। ये जो आपको फॉर्म दिख रहा है ये इसकी आपको प्रिंट आउट ले जानी है, इसको भरना नहीं है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको इस फॉर्म को भरना नहीं है, तो आप भर के चले जाएं तो आपको प्रवेश नहीं दिया जाएगा, ये आपको पॉइंट बताया हुआ था। तो ये सब बताया था कैसे भरा जाता है कैसे नहीं, इसके लिए रिगार्डिंग मैंने वीडियो बनाया हुआ था, तो आप वो पूरा वीडियो देख लीजिए। तो आपको भरना नहीं, वहीं पे भरवाएगा वो, ठीक है। तो यहाँ से इंस्ट्रक्शन देख लीजिए कि क्या क्या इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं आप आपके लिए। देखिए तो लिखा हुआ है things to be brought compulsory to for admission to test examination centre, ये कंपलसरी है। क्या क्या कंपलसरी है देखिए, two colour photo size passport size photo, two colour copies of print out, colour copy ले जानी है, देखिए लिखा हुआ है कलर कॉपी ले जानी है आपको, कलर कॉपी प्रिंट आउट ले जानी है admit card की। और original ID proof as mentioned below, जो ओरिजिनल आईडी है जो नीचे यहाँ पे मेंशन करी जा रही है वो आपको ले जानी है। ब्लू बॉल पेन, और ये भी आपको रफ्तार के लिए ले जाना अपना खुद का ब्लू पेन ले जाना है, ओके। तो ये जो आपको पॉइंट्स दिख रहे हैं इन्हें बहुत अच्छे से देख लीजिए, क्योंकि ये कंपलसरी है आपके लिए। ये जो पॉइंट्स आप देख रहे हो यहाँ पे, ये जो चार पॉइंट्स दिख रहे हो ये आपके लिए बहुत ही कंपलसरी है। आपको ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर देखिए कलर फोटो ले, फोटो फोटोग्राफ ले जाने हैं, उसके बाद फोटो जो प्रिंट निकलवानी है उसकी आपको ई प्रिंट admit card की वो भी कलर ले जानी है। तो ये लिखा है two colour copies, two colour copy ले जानी है। ब्लू पेन ले जाना है, ब्लू या आप ब्लू पेन ले जाना है, ब्लैक लिखा भी नहीं है, ब्लू पेन ले जाना है, ब्लू बॉल पेन। इसके बाद आप देखेंगे ओरिजिनल आईडी आपको ये ले जानी है। तो ये तो आपके लिए बहुत ही कंपलसरी हो गया। इसके बाद आप नीचे पढ़ेंगे तो आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी। देखिए यहाँ पे मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, और देखिए यहाँ पे देखिए पहले में लिखा हुआ है किसी भी परिस्थिति में तिथि, समय, परीक्षा केंद्र, परीक्षा केंद्र में परिवर्तन के अनुरोध पर विचार नहीं किया जाएगा। यानी आप चाहें कि आप परीक्षा ऐसा करें कि परीक्षा को आगे बढ़वा लें या कुछ भी करवा लें, वो नहीं होने वाला कुछ भी ना, टाइम टाइम में आपका अंतर कोई भी पड़ेगा। देखिए यह ई पत्र केवल परीक्षा तिथि और परीक्षा की सत्रावधि तक के लिए ही वैध रहेगा। जब तक आपकी परीक्षा, जैसे मान लीजिए आपकी मान लीजिए बाईस तारीख को परीक्षा है, तो आपकी बाईस तारीख को परीक्षा है तो ये बाईस तक ही वैलिड रहेगा, जैसा कि पृष्ठ संख्या वन में निर्दिष्ट किया गया है। तो ये चीज़ उन्होंने बताई हुई है। आप देख सकते हैं नंबर दो पॉइंट देखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए। उम्मीदवार परीक्षा केंद्र पर इस ई पत्र को अवश्य लाए। इस ई पत्र जो दिया हुआ है, जो आपका admit card आया है, उसको ले जाना है। इस ई पत्र के बिना किसी भी उम्मीदवार को प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी। उम्मीदवार इस प्रवेश पत्र के साथ साथ अपनी कोई फोटो पहचान पत्र मूल प्रति अवश्य लाए, यानी कोई आपको एक पहचान पत्र के तौर पर ले जाना है। उसके बाद देखेंगे आप जैसे कौन कौन से हो सकते हैं, जैसे ड्राइविंग लाइसेंस आप ले जा सकते हैं, ठीक है, पैन कार्ड ले जा सकते हैं, पासपोर्ट साइज आधार पासपोर्ट ले जा सकते हैं, उसके बाद आधार कार्ड ले जा सकते हैं, इनमें से आप कोई भी ले जा सकते हैं। उम्मीदवार की पहचान का मूल प्रमाण पत्र पत्र से मिलाकर की जाएगी, यानी उससे आपको देखा जाएगा कि आप वही कैंडिडेट हो जो कि आप एग्जाम देने आए हो या कोई फर्जी तो नहीं हो। यदि आप ई पत्र पर बिना फोटोग्राफ के हैं, अगर आपका ई पत्र में फोटोग्राफ नहीं आया है तो आपको सलाह दी जाती है कि हाल ही में लिए दो पासपोर्ट साइज आकार के फोटो, यानी जो हाल ही में आपने फोटो खिंचाए हैं पासपोर्ट साइज के, वो परीक्षा केंद्र पर लाएं, उन परीक्षा केंद्र पर उनको लेके जाएं। और अभ्यर्थियों और हस्ताक्षर फोटो पहचान पत्र कानूनी रूप से मुद्रित एवं दृश्यमान होना चाहिए, यानी कानूनी रूप से वो वैलिड होना चाहिए। और प्रवेश पत्र पर नाम से मेल खाना चाहिए, यानी जो आपका प्रवेश पत्र में नाम आया हुआ है वही जो आप परिचय पत्र या जो भी आइडेंटिटी के लिए ले जा रहे हैं, जैसे मान लीजिए ड्राइविंग लाइसेंस ले जा रहे हैं, पैन कार्ड ले जा रहे हैं, पासपोर्ट ले जा रहे हैं, आधार कार्ड ले जा रहे हैं, तो ये मैच खाना चाहिए। जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म जो आपका admit card आया हुआ है उसमें जो डिटेल आपकी भरी हो वही सेम टू सेम इसमें डिटेल होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपका admit card में कुछ नाम और आ रहा है और इसमें कुछ नाम का तुम आप ले जा रहे हैं वो, तो इस, इस ये नहीं चलेगा। ये चीज़ आपको याद रखनी है। इसके बाद देखिए फोटो लिखा हुआ, देखिए यहाँ से देख सकते हैं, फोटो पहचान पत्र क्षतिग्रस्त या धुंधला नहीं होना चाहिए, साफ साफ फोटो पहचान पत्र दिखाई देना चाहिए। आपका आधार कार्ड ले जाएंगे तो वो भी साफ होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि ब्लैक है मतलब वो धुंधला धुंधला सा दिख रहा है, उसमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, तो ऐसा भी आपका मान्य नहीं होगा। अभ्यर्थियों को उपयुक्त वर्णित ई वैध प्रवेश पत्र पर फोटो पहचान पत्र के बिना परीक्षा केंद्र में प्रवेश करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो आप अगर ये नहीं ले जाते हैं तो आपको वहां पे प्रवेश नहीं करने दिया जाएगा। ये पॉइंट नंबर टू था आपका, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये टू वाला। तो आगे देखेंगे, इसके बाद देखिए पॉइंट नंबर तीन की तरफ चलेंगे तो ये इंग्लिश में लिखा हुआ है, आप इंग्लिश में इसको पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट देखेंगे पॉइंट नंबर तीन, और देखिए पॉइंट नंबर तीन में लिखा हुआ है मोबाइल फोन, माइक्रोफोन या किसी अन्य संबंध संबंध सहायक प्रकार ब्लूटूथ समकक्ष यंत्र, calculator, log table, digital diary, digital घड़ी या नोटबुक किसी भी प्रकार के किसी भी प्रकार की पहनने वाली धातु जैसे वस्तुएं जैसे चूड़ी, बेल्ट, कंगन, ये देख लीजिए ध्यान से ना, चूड़ी, बेल्ट, कंगन कुछ नहीं होना चाहिए, को रखना और उसका प्रयोग परीक्षा में करना पूर्णतः वर्जित है। यानी ये चीज़ जब आप एग्जाम हॉल में जाएं तो ये चीज़ अपनी बाहर ही रख के जाएं या उतार के जाएं, ठीक है। यदि किसी भी उम्मीदवार के पास किसी भी उम्मीदवार के पास इनमें से कोई भी उपकरण या दस्तावेज पाया जाता है या परीक्षा फल के, परीक्षा के आयोजन में बाधा या गड़बड़ी उत्पन्न करता है तो उम्मीदवार, उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी उस उम्मीदवार की, तो उसे परीक्षा नहीं देने जाएगी। इन दिशा निर्देशों में, इन दिशा निर्देशों में किसी भी, किसी भी प्रकार का उल्लंघन किए जाने पर अभ्यर्थी पर सख्त अनुशासनात्मक कार्यवाही की जाएगी, जिससे भविष्य में परीक्षा से संबंधित किया जाना शामिल होगा, जिसमें भविष्य में जो परीक्षाएं होंगी उससे प्रतिबंध कर दिया जाएगा, यानी फिर आप भविष्य में परीक्षाएं भी नहीं दे पाएंगे अगर आप इन चीज़ों में लिप्त पाए जाते हैं तो। नेक्स्ट देखेंगे पॉइंट नंबर चार क्या है। पॉइंट नंबर चार में देख सकते हैं लिखा हुआ है, ई प्रवेश पत्र को संभाल कर रखें क्योंकि इस साक्षात्कार के समय और दस्तावेज की जांच के दौरान प्रस्तुत किया जाना अपेक्षित है। अब देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, चार इंपॉर्टेंट पॉइंट बहुत है, ये आप अच्छे से देख लीजिए। यहाँ पे ये पॉइंट्स आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। जो आपका ई admit card अभी आया हुआ है, अब जब आप जहाँ वहाँ जाएंगे वेरीफाई हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा, आप प्रवेश पत्र मतलब एग्जाम दे के चले आएंगे, तो इसको आप सुरक्षित रख लीजिए भविष्य के लिए, क्योंकि ये आपका चेक होगा जब आपके दस्तावेज जाएंगे, आप जब टेस्ट क्वालिफाई कर लेंगे, उसके बाद आप जो आपका पीईटी होगा उसे पूरा कंप्लीट कर लेंगे, जब आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस दौरान ये admit card आपसे देखा जाएगा। तो आप इसे अच्छे से धर लीजिए, संभाल के रखना, मतलब इसको खोना नहीं है, आपको अच्छे से रखना है। नेक्स्ट आप पॉइंट देंगे पॉइंट नंबर पाँच। ये सभी पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इनकी जानकारी होना आपके लिए बहुत ही आवश्यक है। अभ्यर्थियों देखेंगे, अभ्यर्थियों को इस प्रवेश पत्र, इस प्रवेश पत्र में उल्लिखित रिपोर्टिंग टाइम, रिपोर्टिंग समय पर ही आवंटित परीक्षा केंद्र पर पहुंचना होगा। जो आपको परीक्षा केंद्र मिला है उसी परीक्षा केंद्र पर आपको जाना है। एक से डेढ़ घंटे पहले ही आप वहां पर पहुंच जाएं, ताकि प्रवेश संबंधी, यानी फिर आप कहेंगे कि मतलब लेट पहुंचते हैं तो आपको वो एंट्री नहीं देते हैं, औपचारिकता का कार्य सहजता से किया जा सके और जो आपके वहाँ पे जो आपको एंट्री फेंट्री कराता है, जो आपसे भरवाता है, वो चीज़ आपकी कंप्लीट हो जाए पेपर देने से, पेपर स्टार्ट होने से पहले, इसलिए आपको टाइम से पहले जाना है। परीक्षा केंद्र का मुख्य द्वार परीक्षा समय शुरू होने से आधा घंटे पहले बंद कर दिया जाएगा, आधे घंटे पहले बंद कर दिया जाएगा। जो परीक्षा का आपका गेट होगा ना, जो स्कूल का, वो आपका आ, हाफ आवर पहले ही बंद कर दिया जाएगा। अगर आप नहीं पहुंचते हैं तो आपको यहाँ से एंट्री नहीं मिलेगी और आप यहाँ से लौटा दिए जाओगे। ठीक है, तो इस तरीके आपको ये चीज़ याद रखनी है, ध्यान रखना है इस चीज़ का। देरी से, देरी से आने की कोई, अब अगर आप देरी से जा रहे हैं, देरी से आने की कोई जो होगी, देखो देरी से आने की कोई अनुमति नहीं है, इसलिए अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि वे कम से कम परीक्षा से एक दिन पूर्व ही परीक्षा केंद्र पर मतलब उस स्थिति पर और उस तक पहुँचने संबंधी जानकारी प्राप्त कर लें। यानी ये जान लें कि आपका जो कॉलेज है वो कहाँ पर है, हमें कैसे जाना है कैसे नहीं जाना, ये सब आप जानकारी पहले से ही एक दिन पहले ले लें, ताकि परीक्षा केंद्र पर परीक्षा के दिन केंद्र पर समय से पहुँच सकें, आप समय से परीक्षा केंद्र पर पहुँच सकें, इसलिए आपको पहले से ही इसकी जानकारी ले लेनी है। पॉइंट नंबर सिक्स, देखिए पॉइंट नंबर सिक्स लिखा हुआ है, यदि किसी तकनीकी खराबी के कारण या किसी कारणवश परीक्षा निर्धारित समय पर शुरू नहीं हो, नहीं होती है या बीच में बाधित होती है तो अभ्यर्थियों को परीक्षा अधिकारियों के निर्देश का पालन करना चाहिए। समस्या का समाधान होने तक उन्हें धैर्यपूर्वक प्रतीक्षा प्रतीक्षा करनी चाहिए। जैसे मान लीजिए आपका पेपर आप दे रहे हैं और सिस्टम में कोई गड़बड़ी आ गई तो आप अपने जो भी है वहाँ पे जो इंचार्ज है वहाँ का जो आपकी लैब का उसको आप कंप्लेंट करिए तो वो आपका सब कुछ सही करके देगा। आप उसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप वहाँ पर आप क्या करें, धैर्य रखें और प्रतीक्षा करें जब तक कि वो सिस्टम सही नहीं हो जाता। यदि परीक्षा पूरी नहीं होती है, विभाग उक्त मामले पर उचित कार्रवाई करेगा। अगर परीक्षा आपकी कंप्लीट नहीं आप दे पाते हैं और कोई इशू है वो बना रहता है करे तो आपसे मतलब उचित कार्रवाई की जाएगी इसके ऊपर। और क्या करा जाएगा, निर्णय लेगा कि उसका निर्णय अंतिम होगा, यानी जो निर्णय जो अधिकारी लेंगे आपके अंतिम निर्णय होगा एवं अभ्यर्थियों के लिए बाध्यकारी होगा और अभ्यर्थियों को वो निर्णय मानना ही पड़ेगा। जो वो वहाँ पे आपको आदेश दिया जाता है वो आपको मानना ही पड़ेगा, ऐसा ये पॉइंट आपसे कह रहा है और ये चीज़ आपको याद भी रखनी है, ठीक है। अभ्यर्थियों को आश्वस्त किया जाता है कि किसी भी कारण से परीक्षा व्यवधान जैसे गंभीर मा, मामूली तकनीकी बाधा, सर्वर की धीमी गति, सर्वर का संपर्क न रहना आदि होने की स्थिति में उनके परीक्षा के समय की किसी प्रकार की हानि नहीं होगी, इसके वे जिम्मे बेहकदार हैं या जिसके बेहकदार हैं। मतलब जो आपको जो टाइम दिया जा रहा है, यानी जो आपको नाइन्टी मिनट्स दी जा रही है एग्जाम के लिए, जैसे आपको मालूम डेढ़ घंटे का आपका एग्जाम होने वाला है, तो अगर आपका जैसे सिस्टम ख़राब होता है तो आपको आप उसके लिए आप घबराइए मत, आपको पूरा टाइम दिया जाएगा, आपकी जो भी इशू होगा वो आपसे दूर किया जाएगा, तो उसके लिए आपको घबराना नहीं है, ठीक है। पॉइंट नंबर आठ देखिए, पॉइंट नंबर आठ में क्या कहा हुआ है, आपको सभी पॉइंट सुनने हैं, अच्छे से सुनने हैं, क्योंकि ये पॉइंट्स वहाँ पे जाकर आप बहुत दिक्कत उठाएंगे। फिर परीक्षा समाप्त होने के बाद निकास सत्यापन आयोजित किया जाएगा, यानी परीक्षा जब समाप्त हो जाएगी तो सभी लोगों को एक साथ निकाला जाएगा। निकास सत्यापन सत्यापन प्रक्रिया के दौरान जो आपका होगा निकास सत्यापन प्रक्रिया के दौरान उम्मीदवार का बायोमेट्रिक जो डेटा होगा, फोटो, बाएं हाथ के अंगूठे का निशान और एल टी आई आदि का एकत्र एकत्रित कर लिया जाएगा, जो आपसे लगवाए गए हैं, जो आपको दिया गया है ना, जो फॉर्म आपका है, ये बाद में आपसे जमा कर लिया जाएगा और जमा करने के बाद ही आपको वहाँ से एग्जिट दिया जाएगा, आपको निकाला जाएगा। पॉइंट नंबर नाइन देखिए, महत्वपूर्ण पॉइंट है, पहले से ही बोल रखा है कि ये महत्वपूर्ण पॉइंट है नाइन, तो इसे आप अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। तो ये आपका महत्वपूर्ण पॉइंट है नाइन, देखते हैं क्या लिखा हुआ है। देखिए महत्वपूर्ण पॉइंट में लिखा हुआ है, उम्मीदवार अपने पंजीकृत क्रेडेंशियल के साथ ऑनलाइन पोर्टल में लॉगिन कर के सभी पदों के लिए परीक्षा में संचालन के तीन चार दिनों के बाद अपने व्यक्तिगत उत्तर ऑनलाइन प्रक्रिया स्वयं के जवाब एवं कुंजी देख सकते हैं। यानी तीन से चार दिनों के अंदर आपकी जो आंसर की होगी वो आपकी आ जाएगी। किसी प्रश्न और उसके संबंध में प्रश्न आपत्ति के मामले में मामले में केवल तीन दिनों के भीतर ही पोर्टल में ऑनलाइन प्रक्रिया ऑनलाइन प्रक्रिया लिंक के माध्यम से जमा कर सकते हैं। अगर आपको कोई किसी क्वेश्चन पर आपत्ति है तो आप तीन दिन तक आपको टाइम दिया जाएगा, तो उस तीन दिन के दौरान ही आप अपनी आपत्ति कर देंगे। प्राप्त आपेक्षों आपेक्षों को आपत्ति के रूप रूप देने के लिए विषय विशेषज्ञ द्वारा फिर से जांच की जाएगी। यानी ये जांच करके फिर क्या करेंगे, किसी भी परिस्थिति में संचार चैनल के किसी भी अन्य माध्यम से प्राप्त प्रश्नों या कुंजियों से संबंधित प्रतिक्रिया प्रतिक्रिया अपेक्षित प्रश्न विचार नहीं किया जाएगा। यानी जब यहाँ पे आप जांच कर लेंगे, जांच करने के बाद अगर आपका सही निकलेगा तो सही ठहराया जाएगा। निर्धारित अवधि के भीतर ही आपत्तियां की प्राप्ति न होने पर चयन प्रक्रिया के बाद को के चरण में मूल्यांकन के लिए ऐसे उम्मीदवारों को किसी भी भविष्य के कानूनी दावे के लिए कोई अधिकार नहीं होगा। अगर आपने यहाँ पर आपत्ति नहीं करी, फिर आप भविष्य में जाकर के ऐसा कहते हैं, आपत्ति करते हैं कहीं भी, तो आपको ये क्या है, आपका ये जो सॉल्यूशन होगा आपको फिर नहीं मिलने वाला, ये आपकी नहीं सुनेंगे फिर कुछ भी। ऑनलाइन प्रक्रिया लिंक की सही तारीख और समय crpf की वेबसाइट पर अपलोड किया जाएगा। उम्मीदवार को उम्मीदवार को नियत रूप से भर्ती भर्ती चयन प्रक्रिया से संबंधित सूचना निर्देश सर्कुलर एवं सर्कुलर के माध्यम से से नवीनतम अपडेट के लिए crpf की वेबसाइट को विजिट करना है, आपको देखते रहना है, ठीक है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट था कि आपके तीन से चार दिन के बाद आपकी आंसर की अपलोड हो जाएगी और तीन से चार दिन जो आपका जैसे आपको ये जैसे आपको ये पता है कि 22 तारीख से जो आपके एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं वो 28 तारीख तक चलेंगी, यानी इसके बाद अगर हम चार दिन जोड़ लेते हैं तो आप देख सकते हैं कि अभी जो दो हज़ार तेईस है तो फरवरी अभी कितने की है, ये 28 की है, यानी एक मार्च, दो मार्च, तीन मार्च, चार मार्च, यानी चार मार्च को आपकी आंसर की जो होगी वो अपलोड हो जाएगी। इसके बाद तीन दिन तक ये आपकी आपत्तियां लेंगे, यानी पाँच को लेंगे, छः को लेंगे और सात को लेंगे। फिर यहाँ पर ये पोर्टल ख़त्म कर दिया जाएगा, बंद कर दिया जाएगा। उसके बाद जो आपका होगा वो आपका रिजल्ट बन के आएगा, रिजल्ट आपका दिया जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आप फिर पूछेंगे आंसर की कब आएगी और कब आपत्ति होगी, तो ये आपको पहले ही शेड्यूल इन्होंने दिया हुआ है, आप अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको सब कुछ मिलेगा देखने के लिए। और वीडियो में बता रहा हूँ, बना रहा हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे। देखिए सभी परीक्षा लैब्स वीडियो निगरानी के अधीन होंगी, सभी में क्या होगा, वीडियोग्राफिंग चलेगी यहाँ पर सभी लैबों में, तो आप वहाँ पर कोई भी गलत एक्टिविटी ना करें जिससे कि आप उसमें रिकॉर्ड हो जाएं और फिर बाद में आपको दिक्कत हो, भविष्य में आप कोई भी एग्जाम नहीं दे पाएंगे अगर यहाँ पे आप गड़बड़ी करते हैं तो। देखिए नेक्स्ट देखेंगे, प्रश्न पत्र द्विभाषी अर्थात हिंदी अंग्रेजी दोनों में होगा। प्रश्न पत्र का भाषा संबंधित खंड उसी भाषा में होगा, यानी देखिए जैसे मान लीजिए इसका कहने का मतलब ये है कि इंग्लिश अगर आपने चूज करी तो इंग्लिश ही आपको दिखाई देगी, हिंदी चूज करी तो हिंदी में ही दिखाई देगा क्वेश्चन आपको। फिर आप ऐसा नहीं कर सकते हैं कि जैसे मान लीजिए कि आपने इंग्लिश चूज करी है तो आ, आप मान लो कि हिंदी में भी दिखाई दे, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है, तो ठीक है ना। तो आपको हिंदी चूज करी तो हिंदी दिखाई देगा, इंग्लिश दी है तो इंग्लिश दिखाई देगा, जो आपके लैंग्वेज के पार्ट हैं उसमें दिखाई देगा, जैसे आपको हिंदी इंग्लिश होती है, ठीक है। ऐसी लास्ट पॉइंट देखेंगे, देखिए कंप्यूटर ऑपरेटर टेस्ट परीक्षा के से प्रारूप से परिचित होने के लिए उम्मीदवार को सलाह दी जाती है कि वेबसाइट इतनी पर आपको देखिए ये जो वेबसाइट है इस पर आप जाकर के टेस्ट लगा सकते हैं इनका कि किस प्रारूप में आपका जो वो होगा, आपका जो यानी जो टेस्ट होगा वो किस प्रारूप में आएगा। तो आप यहाँ पर जाकर के अभी जाकर के यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, टेस्ट लगा सकते हैं। डेमो के ये आपको डेमो दिया जा रहा है टेस्ट का, ठीक है। तो डेमो टेस्ट आपको देखने के लिए मिलेगा यहाँ पे, तो आप जा करके यहाँ से लगा सकते हैं। ये आप ऑफिशियल वेबसाइट देख सकते हैं, H T T P S slash double slash C R P F dot G O V dot in पर जाएँ और यहाँ पर जा कर के आप वहाँ से आप टेस्ट लगा सकते हैं। तो आप अगर मैं ऐसा करूँगा इस पर भी आपको बता दूंगा कि आपको टेस्ट कैसे लगाना है, ठीक है। तो अगले वीडियो में वो चीज़ मिल जाएगी। तो ये वीडियो काफ़ी लंबा हुआ बट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट था, इन्फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट थी, तो आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर देना। यहाँ पर जेन्युइन आपको सब अपडेट्स मिलती हैं और सबसे ज़्यादा बहुत जल्दी मिलती हैं। आपको क्या करना है, देखिए आप ये चैनल हमारा यूट्यूब चैनल भी है और ये हमारा टेलीग्राम भी चैनल है, Basic to Top Study, तो आप जा कर के इसे सर्च कर लीजिए तो आपको मिल जाएगा टेलीग्राम में, ठीक है। और आप यूट्यूब पे जा कर के केवल सर्च कर लेते हैं B2ts, तो भी आपको ये हमारा चैनल देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये शॉर्ट में है और ये आपका लॉन्ग में है, ठीक है। तो आप जा कर के वहाँ से हमारे चैनल से जरूर ज्वाइन हो जाइए। आप एक बार ज्वाइन होंगे आपको कभी भी ये नहीं लगेगा कि हमें कोई अपडेट्स नहीं मिल रही हैं, आपको सभी अपडेट्स हम यहाँ पे प्रोवाइड कराते हैं। ओके, thank you. आपको वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। Thank you.